विवियन डीसेना को सलमान खान के रियलिटी शो बिग बॉस 18 का विनर माना जा रहा है। बिग बॉस 18 में घर में उनकी एंट्री होने से पहले ही मेकर्स ने उन्हें शो का फाइनलिस्ट घोषित कर दिया था। बिग बॉस के लेटेस्ट एपिसोड में अदिति मिस्त्री ने विवियन के साथ कुछ ऐसा किया जो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और उन्होंने सबके सामने अदिति को चेतावनी दे डाली। अब भला ऐसा क्या हो गया, आइए बताते हैं। बिग बॉस 18 में जब से wild card contestant Eden Rose, Yamini Malhotra और अदिति मिस्त्री को नॉमिनेट किया गया है, तब से घर के रुख बदलते नजर आ रहे हैं। तीनों लोग घर में अलग-अलग पैतरे अपनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो दर्शकों की नज़रों में आ सके। इसी बीच अदिति मिस्त्री भी कुछ ऐसी हरकत की। अदिति मिस्त्री पुल में जाने के लिए अविनाश मिश्रा को फोर्स करती हैं। जब वो मना कर देते हैं तो वाइल्ड कार्ड एक्टर की शर्ट ज़बरदस्ती उतारने लगती हैं। इसी बीच विवियन अपने दोस्त अविनाश को बचाने के लिए आते हैं तो अदिति उनको गुदगुदी कर देती हैं। विवियन को ओसीडी की दिक्कत है। एक्टर ने पहले दिन से ही इस बारे में घर में बता रखा है, लेकिन फिर भी अदिति ने ऐसी हरकत उनके साथ की जिससे विवियन भड़क गए। बिग बॉस 18 के घर में अदिति मिस्त्री ने विवियन को गुदगुदी की जो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। दरअसल जब घर की फीमेल कंटेस्टेंट अविनाश मिश्रा को स्विमिंग पूल में ज़बरदस्ती ले जा रही थी, ऐसे में विवियन दौड़ कर आते हैं और अविनाश को उनसे बचाते हुए कसकर पकड़कर उनसे दूर ले जाने की कोशिश करते हैं। इस पर अदिति अविनाश को विवियन से छुड़ाने के लिए गुदगुदी करने की कोशिश करती है। अदिति मिस्त्री की यह हरकत विवियन को ज़रा भी पसंद नहीं आती है। एक्टर वाइल्ड कार्ड पर भड़कते हुए चेतावनी देते हैं। विवियन चिल्लाते हुए अदिति से कहते हैं, ये सब मेरे साथ बिल्कुल भी मत करना, दोबारा नहीं समझाऊंगा। विवियन को भड़कते हुए देख अदिति मिस्त्री डर जाती है और चुपचाप एक्टर की हाँ में हाँ मिला देती है। बिग बॉस 18 में ये वाकया तब शुरू होता है जब अदिति मिस्त्री अविनाश मिश्रा के साथ पुल में जाने के लिए ज़बरदस्ती करती है। हुआ ये था कि अविनाश पुल के बाहर थे और तेजिंदर बग्गा स्विमिंग पूल में थे। इस दौरान वह बग्गा को स्विमिंग की टिप्स दे रहे थे। ऐसे में ईशा, अदिति और कशिश कपूर उन पर दबाव बनाते हैं। वे अविनाश से कहते हैं कि उन्हें खुद ही स्विमिंग पूल के अंदर जाना चाहिए और स्विमिंग करनी चाहिए। स्विमिंग पूल में जाने से अविनाश मना कर देता है। इस बीच अदिति मिस्त्री अपने कपड़े बदल कर आती है और स्विमिंग पूल के अंदर चली जाती है। ऐसे में ईशा और कशिश मिलकर अविनाश को छेड़ने लगते हैं और उन्हें ज़बरदस्ती स्विमिंग पूल के पास ले जाने लगते हैं। जब अविनाश नहीं माने तब अदिति स्विमिंग पूल से बाहर आई और अविनाश के साथ ज़बरदस्ती करने लगी। उन्होंने अविनाश की शर्ट के बटन तक खोल दिए। ऐसे में विवियन बीच में आते हैं और तीन लड़कियों से अविनाश को बचाते हैं। अविनाश को विवियन के चंगुल से छुड़ाने के लिए अदिति ने गुदगुदी करनी शुरू कर दी। तब विवियन को उन पर ज़बरदस्त गुस्सा आया। विवियन ने चिल्लाते हुए अदिति से कहा कि ये सब मेरे साथ बिल्कुल मत करना, मुझे ये पसंद नहीं है, मुझसे मजाक मत किया करो, इस तरह की मस्ती मुझे पसंद नहीं है। आगे विवियन ने अदिति को ये धमकी भी दे डाली कि अभी तो ये मैं समझा रहा हूँ, लेकिन आगे से ये सब समझाऊंगा नहीं, जो आपने किया है वो सही नहीं है। अदिति विवियन का ये रवैया देख कुछ पल के लिए पूरी तरह से शांत हो गई। उन्हें समझ में नहीं आया कि आखिरकार उन्होंने ऐसा क्या किया है, जिसके चलते विवियन उन पर गुस्सा हो रहे हैं। और विवियन की तरफ से भी अदिति को ये समझाने की कोशिश नहीं की कि वो उन पर क्यों गुस्सा है, यानी कि इस वजह से विवियन ने अदिति की क्लास लगा दी। अब ये एपिसोड तो बिल्कुल ही दिलचस्प होगा। बाकी इस पूरी कहानी पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी और जानकारी आप तक हम पहुंचाते रहें।